आगामी एशियन गेम्स और वर्ल्ड wrestling चैंपियनशिप में कुश्ती की स्पर्धा में भारतीय टीम में शामिल होने के लिए जो Trial मैचेस होंगे उसमें आंदोलनकारी छह पहलवानों को छूट दी गई है। वो सिर्फ एक मैच जीतकर क्वालिफाई कर सकते हैं। यह खबर जैसे ही आई, इस पर विवाद शुरू हो गया। ओलंपिक में भारत के लिए कुश्ती में मेडल जीत चुके योगेश्वर दत्त ने इसे कुश्ती के इतिहास का काला दिन बताया, तो प्रदर्शनकारी पहलवान vinesh phogat ने एक लंबा ट्वीट करके पलटवार किया। उन्होंने कहा कि योगेश्वर की घटिया हंसी उनके दिमाग में अटक गई है। क्या है पूरी दास्तान वो सुनाऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ दिनों पूर्व तक कुश्ती संघ और बृजभूषण शरण सिंह उनके खिलाफ कुछ पहलवानों ने महिला पहलवानों के साथ यौन शोषण का आरोप लगाते हुए जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन किया था और उसके बाद जो है बीच में सरकार को आना पड़ा, बातचीत हुई और अब जो है ये फैसला आया, एक तदर्थ कमेटी बनाई भारतीय ओलंपिक संघ ने कुश्ती के लिए और उसी एडहॉक कमेटी ने यह फैसला लिया है कि जो प्रदर्शनकारी छह पहलवान थे उन्हें कुश्ती के Trial में छूट दी जाएगी और वो सिर्फ एक बाउट जीतकर भारतीय टीम में शामिल हो सकती हैं, मतलब कि वो wrestling के लिए क्वालिफाई कर जाएंगी। जबकि जो बाकी सारे पहलवान हैं उन्हें सारे बाउट्स खेलने होंगे, सारे मुकाबले खेलने होंगे। इसी पर yogeshwar dutt, जो कि ओलंपिक में भारत के लिए कुश्ती में मेडल जीत चुके हैं, उन्होंने सवाल उठाया है और उन्होंने कहा कि ये छूट आखिर इन्हीं छह पहलवानों को क्यों? उन्होंने कहा कि अगर ये उनके क्लास के आधार पर देना है, उनकी क्वालिटी के आधार पर देना है, तो और भी पहलवान हैं। उन्होंने रवि दहिया का नाम लिया जो कि ओलंपिक में सिल्वर मेडलिस्ट हैं। उन्होंने कहा कि उन्हें ये छूट क्यों नहीं, वो क्यों खेलेंगे सारे मुकाबले। उन्होंने दीपक पुनिया का नाम लिया, उन्होंने अंशु मलिक का नाम लिया जिन्होंने कि वर्ल्ड wrestling में सिल्वर मेडल जीता है, कि पूछा कि उन्हें ये छूट क्यों नहीं मिल रही है। तो ये सवाल उन्होंने खड़े किए।
आपको बता दूं कि जिन छह रेसलर्स को जो कि धरना प्रदर्शन में बैठे थे उन्हें Trial में छूट दी गई है। उन छह पहलवानों के नाम अगर आप जानना चाहें तो वे छह पहलवान हैं bajrang punia, vinesh phogat, sakshi malik, ये तीन पहलवान हो गए। इसके अलावा संगीता फोगाट, सत्यव्रत कादियान और जितेंद्र किन्हा, ये छह पहलवान सिर्फ एक बाउट जीतकर भी जो है भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व कर सकेंगे, भारत का प्रतिनिधित्व कर सकेंगे एशियन गेम्स में। अगर हम आपको बताएं कि जो बाकी के पहलवान हैं वो सारे मुकाबले खेलेंगे और वो जो चैंपियन बनेगा, जो बाकी सारे मुकाबले खेलकर जो एक विजेता निकल कर आएगा, केवल उन्हीं से इन पहलवानों का मुकाबला होगा और एक बाउट वो अगर ये पहलवान जीत जाते हैं तो वो क्वालिफाई कर जाएंगे और जो बाकी मुकाबले खेलकर वहां आया था वो बाहर हो जाएगा। तो इसी पर योगेश्वर दत्त ने यह सवाल खड़ा किया है। उन्होंने Twitter पर एक वीडियो पोस्ट किया है, छह मिनट के आसपास का वो वीडियो है और जिसके कैप्शन में उन्होंने लिखा है कि क्या धरना देने वाले खिलाड़ियों का यही मकसद था, कुश्ती के लिए यह काला दिन। ये बात वो कहते हैं और तमाम तरह के सवाल वो उठाते हैं। वो कहते हैं कि ये जो धरना प्रदर्शन हुआ था ये यौन शोषण के खिलाफ हुआ था या Trial से छूट लेने के लिए। तो ये कड़े सवाल भी योगेश्वर दत्त करते हैं। जवाब में vinesh phogat Twitter पर आती हैं और एक लंबा पोस्ट लिखती हैं और वो योगेश्वर दत्त पर पलटवार करती हैं। जो ट्वीट उन्होंने की है उसमें उन्होंने लिखा है कि महिला पहलवानों के लिए बनी दोनों कमेटियों का वो हिस्सा थे, मतलब योगेश्वर दत्त हिस्सा थे दोनों कमेटियों का। वो लिखती हैं, जब महिला पहलवान अपनी आपबीती बता रही थी तो वह बहुत घटिया तरह से हंसने लगा था। यहां पर वो योगेश्वर दत्त के लिए ये बातें कह रही हैं। उन्होंने योगेश्वर पर महिला पहलवानों के नाम मीडिया में लीक करने का भी आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि योगेश्वर दत्त बृजभूषण शरण सिंह के पक्ष में हैं और वो जो है उनके कदम जो है वो चाटते हैं, कुछ इस तरह की भाषा का उन्होंने प्रयोग किया है। और आप कह सकते हैं कि कई व्यक्तिगत आरोप उन्होंने लगाए हैं। वो व्यक्तिगत आरोपों की जो फहरिस्त है वो काफी लंबी है और इसमें लेकिन एक बात जो गौर करने की है, उन्होंने जो बाकी सारी बातें कही, उन्होंने वो उन कमेटियों की बात की, उन्होंने कहा कि वो महिला पहलवानों को कहते थे कि आप आरोप वापस ले लो, ये सारी बातें तो उन्होंने की, लेकिन जो सवाल योगेश्वर दत्त ने खड़े किए थे कि Trial में छूट क्यों, इस सवाल का जवाब विनेश ने अपने ट्वीट में नहीं दिया है। ये एक सवाल जो है वो मन में सभी के आता है और मुझे लगता है कि vinesh phogat एक बड़ी खिलाड़ी हैं, महान खिलाड़ी हैं और उन्होंने wrestling में कमाल का प्रदर्शन किया है भारत के लिए, तो मुझे लगता है कि अगर वो सामने आकर योगेश्वर के सवाल खड़े करने के बाद अगर आकर वो ये कहती कि ठीक है, मैं भी सारे पहलवानों के साथ, जो हमारे साथी पहलवान हैं, क्योंकि बाकी पहलवान जो सारे मुकाबले खेलेंगे वो भी तो पहलवान ही हैं, तो मैं उनके साथ खड़ी हूं और मैं उन्हीं की तरह सारे मुकाबले खेलूंगी। अगर ये बात vinesh phogat कह देती तो मुझे लगता है कि उनका कद और भी ऊंचा हो जाता, उनका सम्मान और भी बढ़ जाता। लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। लेकिन जो भी हो, जो कुश्ती के जो दो बड़े नाम हैं, चाहे वो yogeshwar dutt की हम बात कर लें या vinesh phogat की हम बात कर लें, ये जो है एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप उन्होंने लगाया है और मुझे लगता है कि ये सारी चीजें कुश्ती के लिए ठीक नहीं हो रही और इसका एक हल निकाला जाना जो है वो जरूरी है। अभी आपसे अनुमति चाहूंगा, इजाजत दें, नमस्कार।